Hello everybody, how are you all doing? I hope all of you are doing great, all of you are fine and safe. आज हम डिस्कुस करने वाले हैं How to prepare for Aligarh Muslim University Law Interest Exam in 2025 Days from Zero. तो आज हम क्या डिस्कुस करने वाले हैं? एम यू के बाले में सबसे पहले हम स्ट्राटेजी डिस्कुस करने वाले हैं कि आप 20 to 25 days में ये exam कैसे clear कर सकते हो? कैसे फोड़ सकते हो इस exam को? ये डिस्कुस करने वाले हैं हम तो उसके लिए आपको क्या बताना चाहिए? No.1 आपको बताना चाहिए important topics कि मेरे वो important topics कौन से हैं? ये कहना हर section के important topics यहां पर हम डिस्कुस करने वाले हैं important topics पता चल गए तो हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी books में से हमें पढ़ना है? अब books पता चल गई तो हमें पता होना चाहिए how to study, वो छोटे-छोटे tips and tricks भी तो पता होने चाहिए कि कैसे सब कुछ होगा? अब हमारे पास सब कुछ है आपको पता होना चाहिए कि मैं क्या schedule follow करूँ क्या schedule follow करूँ क्या मेरा day-to-day schedule होना चाहिए और मैं कैसे syllabus खतम करूँ और syllabus खतम करने के बाद मेरी strategy क्या रहनी चाहिए वो सब कुछ हम इस video में discuss करेंगे तो अगर आप ये video complete देखते हैं और इस video को follow करते हैं तो आप बिल्कुल बिल्कुल AMUK exam को forward सकते हैं आप crack कर सकते हैं चलिए start करते हैं आज के session के साथ चानल को subscribe करते हैं बेस बाटन पर हिट करते हैं लाइक करते हैं विडियो को और comment down below कि आपको मेरी क्या help चाहिए आप करते हैं चलिए start करते हैं क्या गाईज वैलकम तो लागिडियो आप किया है यहां सबस्क्राइब कर दो अनुट कर दो क। सब्सक्राइब कर लोगिरी कर अफक्टी कर में हमते हैं लॉगरी दू फॉल्वास ओन इंसे इंपोर्टन डेट्स देख लेते हैं आपका जो एक्जाम है थर्डी पॉर्स जॉलाई को ट्वार्स का एक्जाम है फोर पीम पे एक्जाम होता है ठीक है फीस कितनी है अप्लिकेशन फीस यहां पर हम चेक करेंगे नंबर ऑफ सीच और इ एक्जाम दे सकते हैं आपकी एक्जाम होनी चाहिए वह more than 22 यह नहीं होनी चाहिए फॉर्स जॉलाई 2022 को अगर आप इस कोर्स के अंदर इस लाव स्कूल के अंदर एडमिशन लेना चाहते हैं ठीक है बात करते हैं मार्स डिस्रिबूशन की तो मार्स डिस्रिबूशन की रांडमार्क जज्जमेंट्स है उनके बारे में और जो रीसेंट ड्यूस है उसके बारे में पता होना चाहिए वह मैं आपको बताऊंगी कैसे पढ़ना है रीजनिंग और आप्टीट्यूट आपको पढ़कर जाना है और जो एक्जाम के टेस्सेंटर्स हैं वह अलीगल कोजी कोड़े में आपका ये एक्जाम होगा ठीक है subject wise strategy discuss कर लेते हैं और उसके लिए मैंने आपको बोला था syllabus बताऊंगी syllabus में सब कुछ बता करके मैं आपको important topics यहीं पर mark करवाऊंगी plus books के बारे में भी मैं यहीं पर आपको बताने वाली हूँ और tips भी आपको यहीं पर देने वाली हूँ ठीक है logical reasoning के अगर हम बात करें तो logical reasoning के आपको सबसे बादा important topics है coding decoding series puzzle test arrangement वाले questions आपको अच्छे से करकर जाने है directions है इस test भी important है और analogy भी important है देखिए इसके लिए जो best best book रहती है वो है verbal reasoning by RS Agarwal की book यह best book है इसमें से आपके questions same lines पे कभी-कभी तो same question भी आने के chances ठहते हैं तो ये book में से आप ये वाले topics सारे पढ़ कर जाएंगे अब इस book का अंदर problem का है ये book बहुत-बहुती मोटी book है बहुती bulky book है तो bulky book है तो इसका solution क्या है देखिए क्योंकि book bulky है तो इसका solution number one ये है कि सबसे पहले तो only solve those sections only solve those topics जो मैंने आपको बताए है number one तो ये चीज़ है number two जो आपकी है आप example solve करें अच्छे से example solve करें प्लस exercise में pick and choose करें तीक है ना मतलब अगर लग रहा है कि हां मेरा answer same आ गया है मतलब answer same नहीं मतलब में से questions solve हो पा रहे हैं तो थोड़ी speed practice करके आप you know pick and choose करके questions solve करें तीक है ना ये आप कर सकते हैं प्ल आप wrong question attempt करते हैं या पर कोई difficult question attempt करते हैं उसको भी mark कर लें ताकि revision के time पे revision के time पे मेरे बच्चे क्या परेंगे एक तो tricks पढ़कर जाएंगे और एक questions और revision के time पे भी आप random questions तो attempt करोगे ही प्लस ये wrong और difficult वाले questions जरूर attempt करोगे ठीक है ना अब यहां पर मैं अगर topic 5 बता exercise है वो करना last exercises आप छोड़ भी सकते हो direction sense test बहुत ही छोटा topic है अराम से हो जाएगा analogy बहुत ही बल्की topic है इसमें आपको सुरफ concept समझना है तो exercises solve कर लेना 2-3 exercises solve कर लेना concept समझ लेना के analogy कैसे solve करते हैं यह आपको करना है ठीक है उसके बार जो हमारे यह सारे के सारे आपके 5 topics very very important topics mark करोगे आप और उसके बाद यह वाले हम first run में करेंगे अब run क्या होता है अपनी preparation को आप first run और second run में divide करोगे first run में आप important topics करोगे हर section के every section के important topic आप cover करोगे और second run में जब आपका सारे sections के important topics खतम हो जाएंगे तो second run में जो बच्चे कुछे topics हैं वो करोगे clear है blood one out blood relations clocks and calendars अब यह दोनों topics आपको इस book में मिल जाएंगे clocks and calendar आपको online पड़ना पड़ेगा विकास आरे सगरवाल की book में आपको clocks and calendars नहीं मिलने वाला है तो ऐसे आपको preparation करनी है अपनी logical reasoning की यह section बहुत important है because अगर आप इसको अच्छे से कर कर जाते हैं आप अपने practice attempt कर पाएंगे ठीक है math की बारे में बात करते हैं तो math में हमें आते है one two eight questions जो कि again बहुत अच्छी बात है numbers day surface area volume में से हमारे questions आते हैं सबसे जादा अब इसके लिए आपको invest करना पड़ेगा एक book का नाम note कर लीजे 18 days wonder by s.chand ठीक है na 18 days wonder by s.chand की book buy कर लीजे और उसमें आपको बहुत ही अच्छे से formula सब कुछ exercises explain करी हुई है अगर आप वहां से अच्छे से पढ़ जाते हैं तो पका ही है आप बहुत अच्छे से कर पाएंगे I know बहुत चारे बच्छों का math week होता है but ये book हर किसी के लिए काम करती ह है that is why I am suggesting तो ये आपके top परले 3 topics important topics होगे इनको mark कर लीजे और second run वरे topics जो हमारे है वो है ratio proportion profit and loss average अब देखे statistics जो है वह आपको 18 days wonder में नहीं मिलेगा अगर आपको स्टाइस से cover करना है तो NCRT की 10th class की books में book में से कर सकते हो और उसका link आपको मेरी website में मिलेगा वह है www.logery.com ठीक है ना अगर आपके पास by chance 30 days wonder बढ़ी है तो 30 days wonder में सारे ही आपको topic मिल जाएंगे ओके बात करते हैं English की English के अंदर synonyms and antonyms देखे आज से ही from today only start learning lists तो कि आपको मिलेंगे लिस्ट में आपको हर रोज 15 idioms आपको क्या करना है 15 idioms याद करने 15 synonyms 15 antonyms यह आपको याद करने हैं हर रोज और आपको 15 one word substitution और 15 spelling mistakes यह हर रोज आपको one art देना है इस्टीज को ठीक है इसके अंदर आपको grammar भी कबर करके जाने है grammar का first step 1 क्या होगा step 1 होगा basic grammar करना that is prepositions, tenses, subject, verb, agreement यह आप करोगे फिर जब आपके पढ़ लोगे फिर आप करोगे spotting errors और यह यह आपका step 2 रहेगा यह भी important है उसके बाद idioms में बता दिया learn करने तो यह तो आपके word, substitution, spellings यह भी list format में है तो इसको हर रोज time देना पड़ेगा यह everyday वाले topics हैं जो इन आपके इधर mention कर दें कौन सी book buy करें SP वक्षी की book buy कर सकते हो आप RS अगरवाल की book buy कर सकते हो कोई भी book buy कर लो कोई और competitive exam की book पड़ी है जिसमें यह सारे topics हैं वहां से भी आप चीज़े पढ़ सकते हो ठीक है बात करते हैं legal aptitude की तो legal aptitude में Indian constitution बेटा जी यहाँ पर अगर आप मेरा course पाई कर ले तो Indian constitution का तो solution के लिए बुक कौन सी चाहिए आप universals की book buy कर सकते हैं universals की book में से बढ़िया सी theory पड़े और उसके MCQs भी solve करें ठीक है ना books का link आपको description box पे मैं provide करवा दूँगी legal terms and maxims के लिए एक free pdf available है www.logery.com पे जाईए वहाँ पर free के अंदर pdf डाउनलोड करें लॉगरी के spelling LAWGIRI ठीक है अब हाँ पर जाईए और डाउनलोड करकर print out निकाल के अच्छे से याद कर लीजे बात करते हैं general knowledge के I know general knowledge हर किसी के लिए बहुत ही जादा problematic subject है section है तो यहाँ पर हम दो में divide कर सकते हैं एक तो हमारा static G क्या आता है और दूसरा हमारा आता है current affairs दूसरा क्या आता है current affairs ठीक है तो अब current affairs में बहुत थारे मेरे बच्चे ऐसे होंगे option number one जो follow कर सकते हैं जिन्होंने CLAT की preparation करी है किसी भी exam की preparation करी ठीक है और उन्होंने already magazines जो है वो follow करी हुई है ठीक है तो अगर तो magazines already follow करी हुई है तो इनको ही revise कर लो ठीक है ना कब तक की news पढ़नी है देखो newspaper end date तक अपने exam तक पढ़कर जा अपको पता ने कौन सा point कब cover हो रखा है ठीक है तो कोई ऐसे date नहीं होती कब से news करनी है देखो यहां पर भी मैं आपको दो चीजें दे देती हूं एक तो firstly हमें news जो अच्छे से करनी है वो करनी है January 2022 से लेकर के June 2022 तक यह news तो हमने बहुत से करकर जानी है second अगर हम try करें कि हम at least कुछ और नवेंबर डिसेंबर 2021 की news पढ़ लें ठीक है और अगर आपने सारी की सारी news cover करी हुई है और revise करना तो January 2021 से लेकर June 2022 के अगर news आप कर जाते तो तो बहुत ही जादा फाइद मन्द हो जाएगा यहां पर ठीक है तो यह भी आप कर सकते हैं अब option no.2 क्योंकि मुझे पता है बहुत सारे बच्चों ने यह नहीं किया है option no.2 में जो आपके पास मैं आपको देती हूं option एक तो shortcut option है shortcut option के लिए ही अब जाना पड़ेगा time कम है tits bits नाम की book आती है आपको amazon पर मिल जाएगे वह order कर लो august की आ गई है अब link में description box में देद हूं यहां पर आपके important topics of 2021 और 2022 cover रहते हैं तो वह आप वहां से cover कर सकते हैं tits bits buy कर लीजे ठिक हैं नहीं तो और या फिर दूसरी book जो आपकी है वो catch up आती है singles की catch up की book आती है singles की catch up की book आती है वो आप buy कर सकते हैं amazon से again link description box में मैं provide कर वा दूँगी तो यह आपके shortcut है अगर बहुत ही जादा shortcut चाहिए तो इसके लिए जा सकते हैं थोड़ा जादा पढ़ सकते हैं तो catch up के लिए चले जाए अब यहां पर एक add-on जो mandatory है अगर चाहते हो कि हां कुछ त पर इस चैनल को subscribe कर लो और newspaper को हर रोज सुना करो दो हिंदू का analysis करती हूं है और आप पिछली important news भी cover कर सकते हैं हमने weekly analysis किये हूं है जिसके अंदर आपके important questions mcqs मैंने cover कर वाए हूं है यह आपको April में April से लेकर के April में June यह सब के मिल जाएंगे तो वो जरूर जरूर करें बहुत ही important questions महां से cover होंगे यह हमारा current office उसके बाद आते हैं static gk पर static gk के जो आपके topics हैं वो है history, geography, international organization, science, important first, important days अब आपने universal की book तो खरीद नहीं है legal aptitude के लिए तो universal की book में से ही आप इनके mcqs पढ़ कर जाएंगे देखे, I know मैं आपको ratification करवारे हूं बट क्यूंकि same questions आने के chances रहते हैं number one, number two अगर mcqs पढ़ते हैं तो important questions हमारे cover हो जाते हैं और अभी इस time पर important questions भी cover करने का time है तो universal में से पढ़ जाएंगे बेस तरीका ये है कि पीछे से question copy, question का answer copy करो अगर पता है क्या answer जो answer है वो क्यूं है तो बहुत बड़े हैं नहीं तो google महराज के पास जाओ उनसे information copy करो और book में थोड़ी से information लिख लो ताकि रट्टा मारने में असानी हो जाए ठीक है बात करते है schedule की तो यहाँ पर schedule provide क्या हूँ है मुझे बता है video लेट जा रही है 7 जुलाई को video जा रही है तो आप try करें कि 8, 9, 10 या 9 जुलाई से ये follow करें because recording में problem होगी थी इसलिए video upload नहीं हो पाई तो इंडियन constitution आपके 3 hours, tenses को 2 hours दे सकते हैं आप मतलग भी सारा schedule मैंने provide क्या हूआ यहाँ पर आपको पहले grammar आपकी cover होगे इसलिए हम यहाँ पर spotting errors cover कर रहे हैं उसके बाद 27, 28 तक आपका schedule पूरा हो जाएगा उसके बाद जित कोशिच करने ताकर revision के time पे easy रहे और random questions भी solve करने है revision के time पे try करो यहाँ पर mocks भी attempt कर पाऊ previous year question papers attempt कर पाऊ अगर में पास previous year question papers होंगे AMU के है मेरे पास मैं आपको link provide कर दूँगी right so guys that's it for today's video I hope आपको video helpful लगी अगर video helpful लगी तो like कर देना चाल को subscribe कर देना bell button पे पे लिट कर